आज की इस वीडियो में हम बताने बाले हैं कि टिक टोक पे किसी को भी कैसे मैसेज विज़ते हैं तो इस वीडियो को देखते रहे हैं तो नमस्कार दोस्तों कुईक इंडिया चैनल में आपका स्वागत है तो चलिए सुरू करते हैं तो TikTok पे किसी को भी message भिजने के लिए सबसे पहले आपको TikTok आप open कर लेना है TikTok आप open करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का interface दिखेगा जैसा कि आप देख पा रहे हैं तो यहाँ पर आप TikTok पे किसी को तभी message भिज सकते हैं जब आप उसको follow करते हैं और वह आपको follow करता है यानि कि वह TikTok पे आपका friend होना चाहिए तो चलिए हाँ पर हम किसी को भी message भिजना चाहते हैं तो message भिजने के लिए हैं पर एक person का icon दिया गया है जिसके नीचे मी लिखा हुआ है तो इसपर ощущ करते हैं इसपर करने के बाद यहां पर आप अपने टिक-क link के प्रोफांस पर चल्यां गएीए उसके बाद यहां पर आपको जिसको भी message भीजना हो यहां पर आप जिसको follow की तो यहां पर आपको को फोलो किये हुए हैं और हम उनको फोलो किये हुए हैं और यहां पर बहुत सारे फोलो ही हैं मतलब केबल हम उनको फोलो किये हुए हैं लेकिन वह हम को फोलो नहीं की हुए हैं तो इनके पास मैसेज नहीं भीज सकते हैं के बल टिक टोक के जो भी फिरेंट है उसी को मैसेज भीज़ सकते हैं तो छल्य हैं इनकोम sergेश भीज़ना चाहते हैं तो इस क्लिक करें और यहां पर आपको क्लिक कर लें हैं और यहां पर बहुत करने के निकाथ में भीचने के बाद यहां से पर इसे पर देख से पेद्सेल्प एंडेकर जाएक आप ने से चला जाएगा जैसा कि आप देख पा रहे हैं और यहाँ पर अगर यहां मैसेजिटीं लगाय होते तो इनके पास यह मैसेज़ नहीं जाता और यहां पर एक नोटिफिकेशन में आपको यहां पर लिखा मिल जाता कि यहां पर यह प्राइबेंसी सेक्टिंग में अलाउं नहीं किया गया है और आपको कई सारे उप्षन मिलते हैं सब्सक्राइब अगर इस्टिकर भी सेंड कर सकते हैं तो चलिए एक जामपल के तौरप कोई भी कमेंट सेयर करें अगर आपी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो नीचे दिए गए डेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दवा के चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि जो भी नए वीडियो अपलोड हो जिससे आपको नोटिक फिलकेशन प्राप्त होग आत्वाफर ने वीडियो को देख पाएंगे धन्यवाद